दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि फोन पे का UPI पिन भूल जाने के बाद रिसेट कैसे करते हैं जिया दोस्तो आप जब भी अपने फोन पे में बैंक एकाउन लिंक करते हैं तब आपको वहाँ पे UPI पिन बनाने का उप्सन आता है उसके बाद आप जब भी अपने फोन पे से रिचार्ज करते हैं या पैसे ट्रांसपर करते हैं तब आपको वही UPI पिन डालना होता है अगर आप अपना UPI पिन भूल चुके हैं तो उसको अगर आपको रिसेट करना नहीं आता है तो आप इस वीडियो को लाश्ट तक जरू देखिए क्योंकि मैं आज आपको इस वीडियो हम बताऊंगा कैसे फोन पे का UPI पिन भूल जाने के बाद रिसेट करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपना फोन पे ओपन कर लेना है फोन पे ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे माई मनी का ओप्सन होगा आपको यहाँ पे माई मनी के ओप्सन पर किलिक करना है my money के option पर click करने के बाद आपको यहाँ पर एक option दिखाई देगा payment payment के नीचे UPI लिखा होगा आपको यहाँ पर UPI पर click करना है UPI पर click करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार के interface दिखाई देगा यहाँ पर आपने जो भी अपना bank account लिंक किया होगा वो bank का नाम होगा और आपका account number के last के 4 digit होगे इसके बाद आपको यहाँ पर एक arrow का निसान दिखाई देगा आपको यहाँ पर arrow का निसान पर click करना है arrow के निसान पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर आपके account का पुरा प्योरा आ जाएगा इसके बाद आपको यहाँ पर दो option दिखाई देंगे पहला option होगा reset और दूसरा option होगा change लेकिन हम यहाँ पर अपना upay pin भूल चुके हैं तो उसको reset करना है तो reset करने के लिए आपको यहाँ पर reset पर क्लिक करना है reset पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस परकार के interface दिखाई देगा आपको यहाँ पर सबसे उपर आपको अपने ATM card के last के 6 digit डालने हैं दोस्तो आपके यहाँ पर द्यान रखना है आपने जो पहले से अपना bank account यहाँ पर link कर रखा है उसी bank के ATM card के last के 6 digit डालने हैं ATM card के last के 6 digit डालने के बाद अब आपको यहाँ पर आपने ATM card की expiry date डालना है ATM card की मैंने expired date भी डाल दी है इसके बाद अब हमें यहाँ पर confirm पर क्लिक कर देना है confirm पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार के इंटरफेस दिखाई देगा दोस्तों आपके bank account में जो mobile number register है उस mobile number पर एक OTP जाएगा उस OTP को यहाँ पर डालना होगा तो मेरे यहाँ पर OTP आ चुका है तो मैं आप अपना OTP डाल देता हूँ यहाँ पर देखिए मेरी OTP है मैं आप अपनी OTP को उठा के यहाँ से डाल देता हूँ अगर आपकी OTP को यहाँ पर automatic deductive कर लेता है तो ठीक है नहीं तो आपको अपनी OTP उठाके यहाँ पे डाल देना है तो मैंने आप अपनी OTP डाल दी है OTP डालने के बाद यहाँ पे नीचे देखिए आपको UPI PIN सेट करने का option है आप जो भी अपना नया UPI PIN बनाना चाहते हैं सेट करना चाहते हैं वो UPI PIN आप यहाँ पे बना लीजिए तो मैं आप अपना UPI PIN सेट करता हूँ 1, 2, 4, 5, 7, 8 मैंने यहाँ पे डाल दिया इसके बाद अब आपको यहाँ पे चेक मार पर क्लिक करना है चेक मार पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमसे फिर से अपना UPI PIN confirm करने के लिए बोलेगा तो मैं आपको फिर से अपना UPI PIN बनाए है उसको यहाँ पे फिर से अपना UPI PIN डाल देती है 1, 2, 4, 5, 7, 8 हमने आपको फिर से अपना जो UPI PIN बनाए है उसको डाल दिये है इसके बाद हम यहाँ पे फिर से चेक मार पर क्लिक करेंगे चेक मार पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए हमारा UPI PIN सेट हो चुका यहाँ पर देखिए लिख के आ चुका है Your UPI PIN सक्सेसफुल सेट तो दोस्तो इस प्रकार से आप भी अपने फोन पे का UPI PIN भूल जाने के बाद रिशेट कर सकते है